दोस्तों, आप भी अगर कोई भी नया बिजनेस शुरू करना चाहते हैं तो आपने बिल्कुल सही वीडियो पर क्लिक किया है। जी हाँ दोस्तों, आप इस चैनल के माध्यम से जो भी बिजनेस करना चाहते हैं तो आप कमेंट कर सकते हैं। मैं आपको हर एक बिजनेस के बारे में आपको राय दे सकता हूं। तो दोस्तों, जो भी लोग और बिजनेस करना चाहते हैं वो तो वीडियो को पूरा वॉच करते हैं। आप वीडियो को पूरा देखें, क्योंकि कुछ लोग यही गलती कर देते हैं जो मैं आपको इस वीडियो के अंदर जानकारी देता हूं, चाहे किसी भी वीडियो के अंदर उनको जानकारी आधी अधूरी मिलती है, इसकी वजह से वो मार्केट के अंदर काम नहीं कर पाते हैं। और फिर दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताते हैं कि आपने सर बिजनेस के बारे में बताया, हमको उस रेट पर वो माल नहीं मिला या हमने इतने पैसे नहीं कमाए। तो भाइयों, मैं आपको ये बता रहा हूँ कि आप वीडियो पर पूरा वॉच करोगे तभी आपको जानकारी पूरी मिलेगी, आपको माल सबसे सस्ता कहाँ पर मिलेगा, उसके बाद में आपको मार्केटिंग कैसे करनी है, कौन सा बिजनेस आपको करना चाहिए, अलग-अलग समय पर अलग-अलग बिजनेस आपको करना चाहिए। मैं आपको बार-बार यही बता रहा हूँ कि आप एक बिजनेस पर न रहे, क्योंकि जो भी नया बिजनेस जो ट्रेडिंग में आता है वो बिजनेस आपको करना चाहिए। तो आज इस वीडियो में आपको शानदार बिजनेस बताने वाला हूँ। ये बिजनेस उन लोगों के लिए बहुत ही ख़ास है जो किसान हैं, जो मध्यम वर्ग के हैं, जो दिहाड़ी कहीं पर मजदूरी करते हैं, और जो दोस्तों जो युवा साथी है जो अभी तक पढ़ाई कर रहे हैं या पढ़ाई पूरी कर ली है, उनके पास कोई भी काम नहीं है, रोज़गार नहीं है। तो दोस्तों बेरोज़गार आप न रहे, जो भी युवा साथी है वो कोई बिजनेस शुरू करें, चाहे आप अपने गांव के अंदर करें या दोस्तों कहीं शहर के अंदर करें, जो भी बिजनेस करता है वही आगे बढ़ता है। और दोस्तों प्रधानमंत्री ने भी ऐसी कई योजना भी आपके लिए लॉन्च की है जिसके माध्यम से आप सरकारी पैसे से बिजनेस कर सकते हैं। ऐसी आप योजना का लाभ भी ले सकते हैं, वो भी बिना ब्याज। तो आइए सारी जानकारी जानते हैं इस वीडियो में। दोस्तों अब आप सर्दियों के मौसम में आपको बिजनेस शुरू करना है। सर्दियों के मौसम में सबसे ज़्यादा कौन सा बिजनेस चलता है वो आपको करना चाहिए, क्योंकि सर्दियां शुरू हो चुकी है। सर्दियों में आप कोई भी नया मसाले का बिजनेस कर सकते हैं। इसमें दोस्तों आप चाय मसाला या सब्जी के जो अलग-अलग मसाले आते हैं उनका आप बिजनेस कर सकते हैं। उसके बाद में जो मीट मसाला आता है उसका भी आप बिजनेस कर सकते हैं, क्योंकि मीट मसाले का बिजनेस धड़ाधड़ चलेगा इस सीज़न के अंदर, क्योंकि सर्दियों में सबसे ज़्यादा जो मीट मसाला आता है वो बिकता है, क्योंकि हर जगह शाकाहारी नहीं होते हैं। ज़्यादातर ऐसे राज्य हैं जहाँ पर लोग मांसाहारी ज़्यादा है, इसकी वजह से आप मीट का जो बिज़नेस होता है, जो मसाले का, उनको आप शुरू करें और उसके माध्यम से आप ढेर सारे पैसे कमा सकते हैं। आप इतने पैसे कमाएंगे कि आप गिनते गिनते थक जाएंगे। जो आप ये देख सकते हैं, इस तरीके से आपको गिनना होगा। एक साल के अंदर आप इतने रुपए कमा सकते हैं। तो दोस्तों आपको कैसे करना है, इसमें आप धनिया का बिजनेस कर सकते हैं। दोस्तों, धनिया जो पीस कर पैकिंग कर सकते हैं, उसमें और भी कई मसाले वो डाल सकते हैं, नॉर्मल मसाले आप पैक कर सकते हैं। तो ज़्यादातर मसाले जो है, जो गर्म मसाला और जो मीट का है वो सबसे ज़्यादा चलेगा। तो आपको इसके लिए आपको मसाले मार्केट से ख़रीदना होगा। अब मैं आपको बता रहा हूँ, वो आप ध्यानपूर्वक सुनिए दोस्तों, वीडियो को आप स्किप मत कीजिए। अब आपको माल कैसे ख़रीदना है, कहाँ से ख़रीदना है, ये मैं आपको बता रहा हूँ। आपके लिए ये बहुत ही ज़रूरी है आपको ये देखना कि आप कहीं पर भी आपके साथ फ्रॉड ना हो, आपके साथ धोखा ना हो। अब आपको क्या करना होगा, आपको जहाँ पर नज़दीक जो मार्केट होता है, जो मंडी होती है, आपको वहाँ पर जाना है। मंडी के अंदर दोस्तों होता क्या है कि वहाँ पर जो बड़ा मंडा मंडी होती है उसके अंदर आपको बड़ी दुकान पर जाना है। जो कुछ ऐसे व्यापारी होते हैं जिसके पास हर प्रकार के आइटम मिलते हैं, आपको उनसे भी संपर्क करना है। जो भी आपको मसाले के जो मटेरियल होते हैं वो आपको सभी ख़रीदना है अलग-अलग। उसके बाद में आपको पैक करना है, आपको पैकिंग कैसे करना है, मशीन भी आपको एक आवश्यकता होगी। फिर आपको उसका भाव पता करें कि आपके पास ये मसाला मेरे को ये चाहिए, काली मिर्च है, सब्जी के मसाले हैं, कई प्रकार के जो मसाले हैं वो आप सभी उन पर भाव का ट्राई मारें। उसके बाद में आपको क्या करना होगा, उसी मार्केट के अंदर सबसे बड़ी बात मैं आपको बता रहा हूँ कि एक ऐसी दुकान होगी या दो हो सकती है जो सिर्फ मसाले का ही काम करते हैं। जो होलसेल होता है उसके पास दूसरा कोई बिजनेस नहीं होता है, सिर्फ मसाले का ही बिजनेस करता है। उनसे आपको पता करना है कि वो आपको क्या भाव दे रहा है। तो दोस्तों, जो पहले आपने भाव पूछा, करीबन उनके प्रत्येक आइटम के पीछे आपको दो सौ रुपये से लेकर ढाई सौ रुपये का अंतर होगा। मैं आपको ये दावे के साथ और गारंटी और प्रूफ के साथ बताऊंगा। अब दोस्तों उसके बाद में दूसरे मार्केट के अंदर आपको पता करना है। आपने एक मार्केट के अंदर पता कर लिया और आप पर्ची बना लीजिए वहाँ पर उस मार्केट में कि कौन सी आइटम क्या भाव मिलती है, क्योंकि ऐसे ही आपको भूल जाएंगे। तो दूसरे मार्केट के अंदर आपको इस तरीके से और भी पता करना है, दो तीन चार पाँच मार्केट के अंदर आपको पता करना है। तो आप अलग-अलग पर्ची पर आप सभी जो भाव है वो आप लिस्ट तैयार करेंगे। उसके हिसाब से आपको ये देखना है कि सबसे सस्ती कहाँ है, वहाँ से ही आपको ख़रीदना है। ऐसा नहीं है कि महंगा ख़रीदे वहाँ से ख़रीद लो। तो सबसे सस्ती आप ख़रीदोगे तभी आप पैसे कमा पाएंगे। उसके बाद में आपको एक छोटी मशीन की आवश्यकता है। ऐसा नहीं कि आपको बड़ी मशीन खरीदनी हो, छोटी मशीन आप खरीद सकते हैं। ये जो आप मशीन देख सकते हैं, ये मशीन सिर्फ आठ हज़ार रुपये में आपको मिल जाएगी। ये जो आप देख सकते हैं, इसमें आप हल्दी का भी मसाला तैयार कर सकते हैं, जो लाल मिर्च होती है उसका भी आप मसाला तैयार कर सकते हैं। सिर्फ आठ हज़ार रुपये में ये मशीन आपको आराम से के मिल जाएगी मार्केट के अंदर। आप चाहे बड़े मार्केट के अंदर जाएंगे आपको मिल जाएगी बाज़ार के अंदर। उसके बाद में आपको मसाला को पीसना होगा, फिर आपको पैकिंग बनाना होगा, आपको 20 ग्राम से लेकर दोस्तों 50 ग्राम तक ही पैकिंग बनाना, इससे ज़्यादा आपको नहीं, 20 ग्राम और 50 ग्राम के बीच में। उस पैकेट को आपको क्या करना होगा, छोटे-छोटे जो गांव होते हैं वहाँ पर, क्योंकि वहाँ पर हर प्रकार के आइटम नहीं मिलते हैं, तो आपको दुकानदार के, जो दुकानदार होते हैं वहाँ पर आपको बेचना है, आपको होलसेल व्यापार करना है। होलसेल से आपको क्या होगा कि प्रत्येक अगर आपको पैकेट के पीछे कम से कम आपको मान लिया कि आपको 50 पैसे भी मिल रहे हैं, तो आप कितने दर्जन सेल करोगे उसके हिसाब से आपको बहुत ज़्यादा पैसे मिलेंगे। मान लिया कि आपने 100 पीस बेच दिया तो उसके ऊपर आपको पा-, पचास रुपये मिलेंगे, सिर्फ पचास रुपये। तो इस तरीके से आप 50 ग्राम का पैकेट अगर बेचोगे तो उसके पीछे आपको 10 रुपये मिल जाएंगे। तो आप 100 पैकेट अगर बेचेंगे तो आपको सीधा हज़ार रुपये मिल जाएगा। तो आपको ये टारगेट रखना है कि कम से कम मेरे को एक दिन के अंदर 500 से लेकर 2000 के बीच में पैकेट सेल करने हैं। तो आपको करीबन दस हज़ार रुपये से लेकर पंद्रह हज़ार रुपये के बीच में आप कमा सकते हैं। ये रोज़ाना की मैं आपको कमाई बता रहा हूँ। ये शानदार बिजनेस है। आप कुछ ही दिनों के अंदर दोस्तों लखपति से करोड़पति बन जाएंगे। सिर्फ चार महीनों के अंदर आप इस बिजनेस के माध्यम से करोड़पति बन सकते हैं। तो दोस्तों शानदार बिजनेस है। सर्दियों के मौसम में आपको शुरू करना चाहिए। सबसे ज़्यादा मीट का मसाला आता है, उसको आपको बेचना है, क्योंकि उसमें आपको ज़्यादा पैसे मिलेंगे। प्रत्येक किलो के हिसाब से आप अगर बेचोगे करीबन आपको दस हज़ार रुपये से लेकर पंद्रह हज़ार रुपये के बीच में मिलेंगे, जो मीट मसाला आता है उसके पीछे। तो जय हिंद, वंदे मातरम।